वेलकम स्टूडेंट इस किलास के अंदर हम देखेंगे कि हम अगर आपका पहुत सारा लेंदी टेक्स्ट है तो हम उसे कॉलम में किस तरीके से डिवाइड कर सकते हैं हमोमन आपने newspaper में भी देखा होगा कि newspaper में क्या होता है कि आपके जितना भी content होता है वो छोटे छोटे columns के अंदर divide हुआ होता है ठीक हो किया तो अगर आप चाते हैं तो आप के भी data है उसको आप column के अंदर divide कर दे ताके जो redeem करने वाले लोग हैं उन्हें ज्यादा दूर तक जो है रीड करने के लिए अपनी आपकों पर जोर लगाना ना पड़े तो आप ऐसा कैसे कर सकते हैं आईए चले देखते हैं और एक देम्पल हमारे पास ये एक फाइल ओपिन है जिसका नाम है लाइसेंस एग्रिमेंट ये फाइल आपको डाउनलोडबल लिक पर मिल जाएगी बास आरी आप नीचे डिस्क्रिप्शन में दिये गए डाउनलोड लिक पर किलिक करके इस फाइल को डाउनलोड कर ले अब इस्टूरेंट देखें कि ये जितनी भी कॉंटेंट लिखा हुआ है इसको मैंने क्या करना है कि दो कॉलम के अंदर डिवाइड करना है तो आएए चले देखें पहले जो कॉंटेंट आपने कॉलम के अंदर डिवाइड करना है उससे आप चले कर ले उसके बाद आप ले आउट पर जाएं layout पे जाने के बाद देखें यहाँ पे एक option columns का तो by default यह एक ही column है आप दो पे लेकर जाएंगे अपने mouse को और तीन या तीन पे तो यह आपके content को दो या तीन के अंदर divide कर देगा चले मैं दो करके दिखाता हूँ पहले आपको तो यह देखें इसने क्या किया है कि इसने तमाम का तमाम content vertically और horizontally दोनों बराबर कर दिया है और दो columns के अंदर इसने कर दिया है तो अब इसकी कुछ by default setting भी है कि इसने यह जो बीच में space रखा है दो columns के दर्मिया यह कितना होना चाहिए वगेरा वगेरा तो इसने अभी फिलाल क्या किया है कि हमारा जितना भी content हमने select किया था उसे दो column के अंदर divide कर दिया आप जाएं तो इसकी भी setting कर सकते है तो यह मैं पेले से तीन पे करके दिखाता हूँ आपको देखें यह तीन में divide होगे मैं फिलाल दो पे ही रख देता हूँ और दो पे रखने के बाइस की छोटी सी configuration करते हैं हम देखें more column पर आएं more column पर आने के बाद इस box को मैं यहां से हलका से यहां पर लेकर आ जाता हूँ और देखें यहां पर वही presets नजर आ रहे हैं जो आपको पहले drop down में नजर आ रहे थे आप यहां से भी दुबारे से changes कर सकते हैं इसके अलावा यह यह देखें range का option है इस range का option से भी आप मिसाली तोर पर चार अगर column करना है आपने तो चार यहां से ही कर सकते हैं आप presets में से या यह जो option तब column कर इस में से आप वो यह काम नहीं कर सकते मिसाली को तोर पर अगर आपने चार column बनाना है तो और मैं से दो ही कर देता हूँ तो यह देखें इसने 2 की width कितनी रखी हुए by default 3.48 inch सही हो गया और इसने spacing कितनी रखी हुए 4.5 inch 4.5 inch जो है यह जो दो column है इसके दर्मेयान की जो यह gap है इसे यह कहरा है कि इसकी spacing इतनी है तो हम क्या करेंगे इसकी spacing 4.2 कर देते हैं ठीक होगी इसकी spacing यह कर देते हैं और इसके लावा हम यह कर देते हैं लाइन बिट्वीन कर देते हैं मतलब कि दोनों कॉलम्ब के दरम्यान लाइन भी आए जाए और उसके बाद देखें जैसे ही मैंने इस पैसिंग कम किये तो इसकी विद बढ़ गए ये दोनों कॉलम्ब के अब जो टेक्स्ट होगा वो जादा जादा नजर आएगा तो मैं इसे ओके करता हूं तो ये देखें जो दोनों कॉलम्ब के दरम्यान जो गेप था वो कमो गया है इसके अलावा मैंने एक सेपरेशन लाइन भी दे दी है जिसकी मतलब से हमें लग ऐसा राय के हमारे तो अलग-अलग कॉलम्ब बन गए हैं और बन तो पहली भी गए थे लेकिन अब थोड़ा अच चार कॉलम्ब भी करते हैं तो वो सब पर इतना ही गेप आ जाता और सेपरेशन लाइन आ जानी थी ठीक है स्टुडट तो इस तरह के से आप निउस्पेपर की इतना कॉलम्ब बगेरा बनाकर काम कर सकते हैं